अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? आपने अचार तो बहुत से खाए होंगे, नींबू का अचार, आम का अचार, वेजिटेबल अचार। क्या आपने कभी gosht ka achar खाया है? नहीं ना? तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ गोश्त के अचार की रेसिपी, वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं gosht ka achar बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक कढ़ाई लिया है मैंने, इसके अंदर हम गोश्त को शामिल कर देंगे। ये गोश्त मैंने अच्छी तरीके से धो लिया था और इसका सारा पानी मैंने निकाल लिया है और इसके मैंने छोटे-छोटे से पीस किए हैं। देखिए जितने छोटे पीस रहेंगे गोश्त गलने में बहुत आसानी होगी। इसमें मैं हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ टी स्पून हल्दी डाल दूंगी। दो टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे गोश्त के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, गोश्त के पानी में ही हमें गोश्त को गलाना है। जहाँ तक हो सके कोशिश कीजिएगा बिना पानी के ही इस अचार को बनाइए। मेरे तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे ढक के हम पाँच मिनट तक पकने देते हैं मीडियम टू लो फ्लेम पे, जब तक हम यहाँ पर मसाला तैयार कर लेते हैं अचार का। एक पैन लेंगे, उसमें मैं चार टेबल स्पून धनिया डाल दूँगी। हमें इसे रोस्ट करना है। दो टेबल स्पून ज़ीरा डाल देंगे, दो टेबल स्पून सौंफ ऐड करेंगे, एक टीस्पून मेथी ऐड करेंगे, दो टेबल स्पून राई, बीस से पच्चीस काली मिरी, ये कबाब चीनी है, दस से बारह हम कबाब चीनी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे हल्का सा भूनना है, ज़्यादा मत आप इसे भूनिएगा। इसमें मैं पाँच से छः लाल मिर्चें डाल दूँगी। इसे हमें हल्का सा खुशबू आने तक पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं, मीडियम टू लो फ्लेम पे ही भूनिए। देखिए हमारा मसाला अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और ठंडा करके इसका हम एक दरदरा सा पाउडर तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने इसे मिक्सी की जार में निकाल लिया है और इसका मैंने इस तरीके से दरदरा सा पाउडर तैयार कर लिया है। अब इसमें दूसरे मसाले ऐड करते हैं। ये पीली राई है, ये मैंने दो टेबल स्पून लिया है। लाल मिर्च लेंगे हम एक टेबल स्पून, हल्दी लेंगे हाफ टेबल स्पून, कुटी मिर्चें लेंगे हाफ टी स्पून, कलौंजी लेंगे हम एक टेबल स्पून। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये हमारा अचार का मसाला रेडी हो चुका है।
अब यहाँ गोश्त को देख लेते हैं हम। देखिए पाँच मिनट हो गया है और गोश्त ने अपना पानी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लिए और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हम इसे पंद्रह से बीस मिनट तक पकने देंगे। इसे अच्छी तरीके से जब तक कि गल नहीं जाता पकने दीजिए। इसे हम ढक के पकने देंगे। देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है, हमारा गोश्त अच्छी तरीके से पक चुका है और इसका सारा पानी भी सूख गया है। हम अभी चेक करेंगे कि हमारा गोश्त गला है कि नहीं। इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। देखिए ये अच्छी तरीके से गल गया है जितना हमें चाहिए था। देखिए मैंने बोटी कितनी छोटी रखी है, इतनी ही रखिए आप, या तो आपकी मर्ज़ी, आपको थोड़ा बड़ा रखना है आप बड़ा भी रख सकते हो। अब इसमें मैं हाफ कप ऑयल ऐड करूँगी क्योंकि अभी हमें गोश्त को हल्का सा फ्राई करना है। तो हम इसी पैन में, इसी कढ़ाई में हम half table spoon oil add करेंगे। पहले इसे थोड़ा सा भून लीजिए ताकि इसका जो थोड़ा बहुत पानी है वो भी सूख जाए। देखिए मैंने हाफ कप ऑयल ऐड कर दिया। अभी इसे हम हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा कलर मत आने देना, इतना कलर आ जाए कि हमारा गोश्त हल्का हल्का लाल दिखने लगे, हल्का हल्का उस पर कलर आ जाए। इतना नहीं आप फ्राई कर दीजिएगा कि गोश्त एकदम से कड़क हो जाए। ज़्यादा फ्राई करने से गोश्त एकदम कड़क हो जाएगा। देखिए हमने फ्राई कर लिया है, कितना अच्छा इसमें कलर आ गया है और जितना इसमें मॉइस्चर था सब सूख चुका है। बिना पानी के हमने गोश्त को गलाया है। अब हम इसे हटा देंगे, एक तरफ रख देंगे और एक दूसरा बर्तन चढ़ा देंगे। इसमें मैं दो कप भर के ऑयल ऐड करूँगी। ये मेरा रिफाइंड ऑयल है। अब हम ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। इसमें मैं हाफ टी स्पून हींग डाल दूँगी। हींग को थोड़ा सा हम पकने देंगे। उसके बाद मैंने दो बंच पूरी अक्खी लहसुन की लिया था, उसके मैंने छील के हल्का सा कुचल लिया है। आप भी कुचल के डालिएगा, अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। और इसे एक मिनट तक हम थोड़ा सा पकाएंगे, ज़्यादा मत, हमें इसे लाल नहीं करना है, ज़्यादा मत पकाइएगा। मीडियम फ्लेम पे ही हमें पकाना है, फ्लेम हाई नहीं करना। अब इसमें मैं बीस से पच्चीस कड़ी पत्ते डाल दूँगी। ये मैंने कड़ी पत्ते सुखा के रखे हुए थे, मैंने वो ऐड किया है। अगर आपके पास ताज़ा है तो आप वो डालिए और अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ये मोटी वाली हरी मिर्चें लिया है, ये तीखी नहीं होती है। ये पंद्रह से बीस मैंने लिया था हरी मिर्चें, उसको बीच में से मैंने इस तरीके से चीरी लगा लिया है। आप चाहे तो इसे भी स्किप कर सकते हो, लेकिन डालने से इसका टेस्ट अच्छा लगता है क्योंकि ये तीखी नहीं होती है। आप भी तीखी मत डालिएगा।
इसे भी हम लहसुन के साथ थोड़ा सा पका लेंगे। ध्यान रहे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें मैं सात से आठ सूखी हुई मिर्चें डाल दूँगी। हरी मिर्चों को आप एकदम अच्छी तरीके से पोंछ के डालिएगा, ज़रा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए उसमें। बस देखिए अभी हमारा मिर्चें और हमारी सूखी मिर्चें भी अच्छी तरीके से पक चुकी है, हल्का हल्का कलर आ गया है इसमें। अब इस पॉइंट पे हम इसमें गोश्त को डाल देंगे। हमारा फ्लेम मीडियम टू लो है, उतने ही इस पर हमें पकाना है। कढ़ाई को अच्छी तरीके से पोंछ के आप सारा मसाला इसमें ऐड कर दीजिए जो हमने अदरक लहसुन हल्दी डाला था। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें जो हमने मसाला पीस के रखा था गोश्त का, सॉरी अचार का, वो ऐड कर देंगे और इसे गोश्त में अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को आप लो पे ही रखिए, हाई मत कीजिएगा, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। अब इसमें मैं दो से तीन नींबू के रस डाल दूंगी। दो या तीन टेबलस्पून आप नींबू का रस डालिए। और इसमें मैं एक कप विनेगर, एक कप से थोड़ा सा कम विनेगर ऐड करूँगी। आप चाहे तो सिर्फ विनेगर भी डाल सकते हो, अगर नींबू नहीं डाल रहे हो तो एक कप पूरा विनेगर डालिए, या आप अगर नींबू डालना चाहते हो तो फिर पाँच से छः या सात अब आप नींबू का रस डाल दीजिए। मैंने दोनों मिक्स करके डाला है। आपको क्वांटिटी सारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे कि हम ये gosht ka achar बना रहे हैं, नींबू या आम का नहीं, जिसमें नमक ज़्यादा पड़ता है। ये gosht ka achar है, इसमें हम जैसा हम सालन बनाते हैं जितना उसमें नमक ऐड करते हैं उतना ही नमक हमें ऐड करना है। पहले हमने गोश्त में ऐड किया था, अब हमें मसाले के हिसाब से नमक ऐड करना है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक ऐड कर दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए, अच्छी तरीके से मिला लीजिए इसे। बस अभी हमारा अचार रेडी है। अभी हम गोश्त फ्लेम को कर देंगे बंद। बस एक मिनट इसे मिक्स कर लीजिए और फ्लेम को बंद कर लीजिए और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि मेरे पूरे घर में इसकी खुशबू फैली हुई है।
देखिए तेल इतना गर्म है कि ये अभी तक बॉइलिंग पे है। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है, लेकिन फिर भी ये अभी भी उबल रहा है। आहिस्ते आहिस्ते इसका टेम्परेचर जब लो होगा तो ये खुद ब खुद सही हो जाएगा। देखिए ये ठंडा हो चुका है अच्छी तरीके से और कितना मज़ेदार हमारा gosht ka achar रेडी हुआ है। इसमें हमें अभी और तेल ऐड करना है। देखिए मैंने कितना तेल ऐड किया था, फिर भी इसमें कम है। अब इसे हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। बस ये याद रखिए कि आप इसे जिस भी बॉटल में या जिस बर्तन में आप रख रहे हो वो बिल्कुल सूखा होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। देखिए हमारा मज़ेदार सा अचार रेडी है। और इसे आप फ्रिज में रख के ही इस्तेमाल करना, इसे फ्रिज के बाहर बिल्कुल नहीं रखना। आप ये नहीं सोचना कि आप इसे नींबू या आम के अचार की तरह फ्रिज के बाहर रख सकते हो, आपको इसे फ्रिज में ही रखना है। इसे आप फ्रिज में रख के मेरे हिसाब से तो आप इसे पाँच पाँच से छः महीना तक यूज़ कर सकते हो। जब भी आपको चाहिए आप थोड़ा सा अचार निकाल लीजिए इस्तेमाल करने से पहले, बाकी का अचार आप फ्रिज में ही रहने दीजिए। ये पाँच से छः महीना आराम से चल जाएगा। फ्रिज के बाहर बिल्कुल मत रखिएगा। जब आपने इतनी मेहनत की है तो इसके लिए रिस्क मत लीजिएगा। देखिए मैंने इसमें एक कप और ऑयल ऐड कर दिया है। टोटल मेरा 875 ग्राम तेल इसमें गया है। एक किलो gosht में 875 ग्राम ऑयल लगा है मुझे। देखिए आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। फैमिली, अपने फैमिली फ्रेंड्स में मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होगी एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।